आप सब आप सब का स्वागत है हमारी को और नए वीडियो में तो गाइज आज हम लोग जाने वाले हैं बरुच के गोल्डन ब्रीज में और आज मैं आपको थोड़ा बहुत उसके बारे में एक्स्प्लोर करने वाला हूँ तो वीडियो लास तक जरूर देखना और चैनल पे अज पेज़ा बहुत। तो गाइज अभी आप जो रास्ता देख रहे हूं इसे बुलते हैं कॉलेज रोड और यह बरुच में है क्योंकि यहां पर बहुत चारी कॉलेज है इसलिए इसको कॉलेज रोड के नाम से जाना जाता है तो गाइज अब हम लोग पहुंचने वाले अपने गुल्डन ब्रीज के पास पास अब आप अब आप अब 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 तो गाइज हम लोग पहुंच चुके गॉल्डन बीच के नस्दीक और हर बार की तरह इस बार भी में ट्राफिक में फॉस्ट उकाऊ और मतलब यहां पर कॉमन हो चुका है अब ट्राफिक साम के वक्त आपको देखने को मिली जाता है अब अब सो गाइज यह अपना गॉल्डन ब्रीच का में गेट स्टार्ट किया था और वो जो ब्रीच है वो 16 में 1881 में बनके रैडी हो चुका है तो गाइज आप सब साइड में देख सकते हो यह है अपना सिल्वर ब्रीच और यह ट्रेन को मतलब आने जाने के लिए यह स्पेशल ब्रीच बनवाया गया था और गाइज यह जो ब्रीच वो करीबन वन पॉइंट फूर किलोमेटर लंबा है और गाइज यह जो ब्रीच वो एटीन सेंचुर्य में बनाया गया था तो उस वक्त इसकी कोस्ट थी 45 लैक्स और मतब उसे पहले नर्मदा ब्रीच स जाना जा जाता है उसके बाद इसका नाम गोल्डन ब्रीच हो गया और कैसे जो ब्रीच वो बरुच अंकलेश्वर जाने के लिए और अंकलेश्वर से बरुच आने के लिए यह ब्रीच बनवाया गया था अब तो यहां पर मदला पानी बहुत कम हो चुका है अभी तो और जब पानी रहता है यहां पर तो आपको यह जो साइड में दीख रहा है शुका एरिया वहां पर पानी आ जाता है सु गाइज यहां पर सन का व्यू कुछ अलग है दीख रहा है और मैंने कुछ सिनेमेटिक सोट्स लिये तो आप देख सकते हैं और यहां पर काईज हमारे ब्रीज का चुका है और आप यहां पर साइट में देख सकते हैं बहुत सारे स्टूल्स है और यहां पर मतलब खान आपको मिल जाएगा सो गाइज अभी हम लोग चल रहे है यह गोल्डन ब्रीज की एक्जेट बाजु वाला ब्रीज और यहां पर मतलब थोड़ा बहुत काम बाकिया इसलिए अभी यह ब्रीज को स्टार्ट नहीं किया है इस विडियो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करने चैनल को सब्सक्राइब करने और वीडियो को सेर करना है तो मिलते आपको जल्दे नेक्स्ट वीडियो में